हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे बनाना बहुत आसान है। आप इसे घर के सामान से बड़ी आसानी से बना सकते हैं और इस स्नैक्स को बनाने में समय भी बहुत कम लगता है। चलिए शुरू करते हैं बनाना। मैंने जहाँ पर आलू लिए हैं, मैंने इन्हें उबाल कर इनका छिलका उतार दिया है। आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने के लिए मैं मीडियम साइड वाली जाली का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो आलू मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से मैंने सारे आलूओं को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, पीसी हुई हरी मिर्च और ब्लैक पेपर। हरा धनिया ऐड करेंगे, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, आप इसकी जगह पर चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम एक स्मूथ सा डो तैयार कर लेंगे। अगर आप इसमें और मसाले ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, पर मैं आपको सिंपल से सिंपल रेसिपी बता रही हूँ ताकि जब भी आपका मन करे आप इसे बना सकें। फ्रेंड्स, सच में इस स्नैक्स का टेस्ट लाजवाब है। डो को पाँच मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। एक बाउल लेंगे और उसमें एक Egg डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप Egg की जगह पर दो चम्मच मैदा, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, थोड़ा सा नमक बाउल में डाल लीजिए और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर मिक्स कर लीजिए। अब एक बाउल में डालेंगे ब्रेड क्रम। आप इसे चाहे घर पर भी बना सकते हैं, चाहे मार्केट से भी खरीद सकते हैं। अगर आप घर पर ब्रेड क्रम तैयार कर रहे हैं तो आप चार पांच ब्रेड स्लाइस लीजिए और उसे मिक्सी में पीस लीजिए। हो गए आपके ब्रेड क्रम तैयार। ब्रेड क्रम में हम थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ डालेंगे। यह टोटली ऑप्शनल है, पर चीज़ डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हम दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी सभी चीज़ें तैयार हैं। अब हम डो की तरफ चलते हैं। डो को चाकू से कट कर लेंगे। मैं इसे सिक्स पीस में कट कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से पीस को कट कर लीजिए क्योंकि हमने इसके रोल बनाने हैं। प्लेट पर हल्का सा कॉर्नफ्लोर को डस्ट करेंगे और आलू का थोड़ा सा मिश्रण लेकर उसे कॉर्नफ्लोर पर गोल गोल घुमाएंगे। इस तरह से हमारा रोल तैयार हो जाएगा। इस तरह से हम आलू के मिश्रण से सारे रोल तैयार कर लेंगे। एक फॉक लेंगे और इस तरह से आलू के मिश्रण को फॉक से प्रेस कर देंगे। आप इसकी जगह पर चम्मच का भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको इजीली अवेलेबल हो। देखिए सारे रोल पर एक अच्छा सा डिज़ाइन बन गया है। अब हम इसे कट कर लेते हैं। देखिए हमने इस तरह से रोल को बीच में से कट कर लेना है। आपको जो भी पार्ट एक्स्ट्रा लगे उसे बाहर निकाल दीजिए। इस तरह से हमने सभी रोल को कट कर लिया है। अब हम आलू के एक पीस को उठाएंगे और इसे Egg वाले मिश्रण में डिप करेंगे। डिप करने के बाद हम इसे ब्रेड क्रम्स वाले बाउल में डालेंगे और चारों तरफ अच्छे से ब्रेड क्रम्स लगा देंगे। ब्रेड क्रम्स लगाने से स्नैक्स अंदर से बहुत सॉफ्ट बनते हैं और बाहर से बहुत क्रिस्पी। इस तरह से मैंने आलू के सारे पीसेस को तैयार कर लिया है। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं।
ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके सभी पीस को डालेंगे। देखिए हमारे स्नैक्स कितने अच्छे से पक रहे हैं। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई है। हमने गैस की फ्लेम को हाई करके इनका जल्दी से कलर चेंज नहीं करना, नहीं तो जो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इस तरह से हमने सारे स्नैक्स को फ्राई कर लेना है। आप देखिए कि फ्राई करने के बाद यह काफ़ी फ्लफ़ी हो गए हैं और देखने में भी बहुत टेस्टी लग रहे हैं। स्नैक्स का कलर लाइट गोल्डन हो चुका है। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। आप इन्हें किसी भी टिश्यू पेपर पर या जाली के ऊपर निकाल लीजिए ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। हमारे आलू के स्नैक्स बनकर तैयार हैं। आप अपने घर पर बनाकर इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए। इन्हें बनाना बहुत आसान है और समय भी बहुत कम लगता है और यह खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी हैं और बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.